ms excel me vlookup क्या है, कैसे यूज़ करते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। vlookup यानी कि वर्टिकल लुकअप एक फंक्शन है जिसकी हेल्प से आप एक्सेल स्प्रेडशीट में एक स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन को सर्च कर सकते हैं। बड़ी सी टेबल या फिर रो में अवेलेबल डेटा से किसी पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन को वर्टिकल लुकअप में देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप ये टेबल देख सकते हैं, इसमें कुछ स्टूडेंट्स के नाम दिए गए हैं, उनके सामने उनके अलग-अलग सब्जेक्ट्स के नंबर दिए गए हैं जो उनके एग्ज़ाम का रिजल्ट है, और लास्ट में उनके सभी सब्जेक्ट्स के नंबर का टोटल दिया गया है। इसके ठीक सामने हम इस टेबल में पहली टेबल के बेस पर vlookup निकालेंगे। पहली टेबल में जो नेम दिए गए हैं उसके बेस पर उसके सामने वाली वैल्यू हम vlookup की हेल्प से निकालेंगे। जैसे कि इस कॉलम में हमने टोटल की हेडिंग दी हुई है, इसलिए यहाँ पर नाम के बेस पर ऑटोमेटिकली उनके टोटल नंबर आने चाहिए, इसलिए हम यहाँ पर vlookup फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। इसके लिए इज इक्वल टू लगाकर vlookup हम यहाँ पर टाइप करेंगे। अगर आप वी और एल प्रेस करके टैब प्रेस कर देंगे तो vlookup formula यहाँ पर आ जाएगा। Is equal to VLOOKUP लिखने के बाद यहाँ पर आपको ब्रैकेट ओपन करना है। ब्रैकेट ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको लुकअप वैल्यू एंटर करनी है। यहाँ पर लुकअप वैल्यू हमारा नेम है। नेम की बेस पर हम पहली टेबल से इस छोटी टेबल में डेटा एक्सट्रैक्ट करेंगे, इसलिए इस टेबल में आपको नेम सेलेक्ट करना है और नेम सेलेक्ट करने के बाद कोमा एंटर करना है। कोमा एंटर करते ही दूसरी वैल्यू एंटर करने का ऑप्शन आएगा। तो गाइस अब आपको कोमा के बाद टेबल अरे सेलेक्ट करनी है। यहाँ पर आपको टेबल अरे की वैल्यू में इस पूरी टेबल को सिलेक्ट करना है, जिसके बाद फॉर्मूला में टेबल अरे की जगह पर सिलेक्टेड टेबल की वैल्यू आ जाएगी। इसे आपको एक जगह पर फ्रीज करना है, इसलिए यहाँ पर आपको फंक्शन 4 की यानी कि एफ फोर की प्रेस करना है, जिसके बाद ये वैल्यू फ्रीज हो जाएगी। अब आपको फिर से कोमा एंटर करना है। कोमा एंटर करते ही नेक्स्ट वैल्यू यानी कि कॉलम इंडेक्स नंबर यहाँ पर आपको एंटर करना है, यानी कि हमें यहाँ पर हर एक नाम के सामने उनका टोटल नंबर चाहिए, इसलिए इस टेबल में टोटल नंबर वाला कॉलम नेम वाले कॉलम से कौन से नंबर पर है वो कॉलम नंबर हमें यहाँ पर एंटर करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर सातवें नंबर पर टोटल नंबर वाला कॉलम है, इसलिए हमें यहाँ पर कॉलम इंडेक्स नंबर की वैल्यू में सेवन नंबर एंटर करना है। कॉलम इंडेक्स नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से कोमा लगाना है और इसके बाद यहाँ पर आपको रेंज लुकअप एंटर करना है, यानी कि अप्रॉक्सीमेट मैच या फिर एग्जैक्ट मैच के लिए यहाँ पर आपको वैल्यू एंटर करनी है। हमें एग्जैक्ट मैच कराना है, इसलिए यहाँ पर आपको ज़ीरो एंटर करना है और फाइनली ब्रैकेट क्लोज करके एंटर प्रेस कर देना है। इसके बाद यहाँ पर पहले नेम के सामने उसकी vlookup वैल्यू निकल कर आ जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अजय नेम के सामने उसके टोटल नंबर 381 एक्सट्रैक्ट होकर यहाँ पर आ गए हैं। अब बाकी लोगों के नंबर एक्सट्रैक्ट करने के लिए यहाँ पर आपको इस फॉर्मूला को कॉपी करना है और फिर बाकी नेम्स के सामने वाली सेल में पेस्ट कर देना है।
फॉर्मूला पेस्ट करते ही सभी स्टूडेंट्स के सामने उनके टोटल नंबर एक्सट्रैक्ट होकर आ जाएंगे। इस तरह से गाइज आप किसी भी टेबल में किसी भी वैल्यू को vlookup फॉर्मूले की हेल्प से सर्च कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए यहाँ पर आप किसी नाम को एंटर नहीं करते हैं तो फॉर्मूले में इस तरह से आपको एन ए लिखा हुआ दिखाई देगा, यानी कि नॉट अवेलेबल। इसके अलावा अगर आप नाम का सीक्वेंस सही नहीं रखते हैं, ऊपर वाले नाम को नीचे टाइप कर देते हैं और नीचे वाले नाम को ऊपर कर देते हैं तो एक्सट्रैक्टेड वैल्यू भी ऊपर नीचे हो जाएगी, यानी कि सही नाम के सामने उसका सही टोटल नंबर आपको यहाँ पर दिखाई देगा। अब अगर मान लीजिए आप स्टूडेंट नेम के सामने टोटल नंबर की जगह पर मैथ के नंबर दिखाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इस तरह से हेडिंग को चेंज कर सकते हैं और vlookup फॉर्मूले को भी एडिट कर सकते हैं। इसके लिए कॉलम इंडेक्स नंबर आपको चेंज करना है। टेबल में मैथ वाला कॉलम फोर्थ नंबर पर है, इसलिए कॉलम इंडेक्स नंबर में आपको फोर एंटर करना है और एंटर की प्रेस कर देनी है। अब जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर टोटल नंबर की जगह पर मैथमेटिक्स सब्जेक्ट वाले नंबर दिखा रहा है। इस तरह से आप किसी भी सब्जेक्ट वाला कॉलम नंबर एंटर करके उस सब्जेक्ट के नंबर्स को यहाँ पर शो करवा सकते हैं। फॉर्मूला चेंज करने के बाद आपको उसे कॉपी करना है और बाकी की सभी सेल में पेस्ट कर देना है। इस तरह से गाइज आप vlookup फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरह की टेबल या बड़ी स्प्रेडशीट से स्पेसिफिक वैल्यू को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।